नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे कोटक म्यूचुअल फंड की एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कोटक म्यूचुअल फंड की इस स्कीम के बारे में, और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आप दो हज़ार रुपये की मंथली SIP स्टार्ट करके चार दशमलव छह सात करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। इस स्कीम का नाम है Kotak emerging equity fund direct plan. यह एक मिड कैप फंड है जो मिड साइज की कंपनियों के स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करता है। जब से ये स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक, इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अगर किसी ने इस स्कीम में 10 साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए थे तो वो आज आठ लाख अठासी हजार हो गए हैं, यानी 10 साल में करीब 9 गुना का रिटर्न। दोस्तों, अगर आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। इस स्कीम में इन्वेस्ट करके आप किसी भी एफडी और आरडी से तीन गुना से ज्यादा रिटर्न पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मिड कैप म्यूचुअल फंड्स में रिस्क बहुत ज्यादा होता है, इसलिए इन फंड्स में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। अगर मैं बात करूं Kotak Emerging Equity Fund की होल्डिंग्स की, तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है Supreme Industries, Solar Industries India, Persistent Systems, Oberoi Realty, Cummins India, Schaeffler India, Sundaram Finance, Bharat Forge, Coromandel International, JK Cement आदि। यानी इस फंड ने इन कंपनीज के शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है। दोस्तों, अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न बीस दशमलव नौ सात प्रतिशत का है। इस स्कीम का 10 साल का रिटर्न चौबीस दशमलव चार एक प्रतिशत का है और इस स्कीम का 5 साल का रिटर्न तेईस दशमलव तीन नौ प्रतिशत का है। अगर हम पिछले तीन साल का रिटर्न देखें तो पिछले तीन साल में इस स्कीम ने अट्ठाईस दशमलव एक छह प्रतिशत रिटर्न दिया है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है तीस दशमलव चार छह प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप SIP के जरिए सौ रुपये और लंपसम भी सौ रुपये कर सकते हैं, यानी आप इस स्कीम में सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस फंड का एनएवी अभी एक सौ तेरह दशमलव दो पाँच रुपये चल रहा है। इस स्कीम का फंड साइज छत्तीस हजार पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं। इसका एक्सपेंस रेशियो है शून्य दशमलव तीन आठ प्रतिशत का। ये तो बात हुई इस स्कीम की डिटेल्स की। आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में एक साथ एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा कितने साल में कितना हो जाएगा।
या फिर अगर आप इस स्कीम में दो हज़ार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले हम एक लाख रुपए की लंपसम इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है 20 प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम 20 प्रतिशत का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशंस के लिए मानकर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में ये 20 प्रतिशत से कम या ज्यादा हो सकता है। अगर आप इस पैसे को पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इकतीस रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो दो लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इकतीस रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को दस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है बीस प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा पाँच लाख उन्नीस हजार एक सौ तिहत्तर रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो छह लाख उन्नीस हजार एक सौ तिहत्तर रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को 20 साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा सैंतीस लाख तैंतीस हजार सात सौ उनसठ रुपये का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो अड़तीस लाख तैंतीस हजार सात सौ उनसठ रुपये होंगे। अगर आप इस पैसे को 30 साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा दो दशमलव तीन छह करोड़ रुपए का। एक लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो दो दशमलव तीन सात करोड़ रुपए होंगे। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक साथ एक लाख रुपए इन्वेस्ट करके तीस साल में दो दशमलव तीन सात करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में दो हज़ार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर हमने रिटर्न एक्सपेक्ट किया है 20 प्रतिशत का, जो कि इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न है। अगर आप इस SIP को पाँच साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा छियासी हजार नौ सौ आठ रुपये का। एक लाख बीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो दो लाख छह हजार नौ सौ आठ रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा पाँच लाख चौबीस हजार सात सौ सत्ताईस रुपये का। दो लाख चालीस हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो सात लाख चौंसठ हजार सात सौ सत्ताईस रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा अट्ठावन लाख बयालीस हजार नौ सौ उनसठ रुपये का।
चार लाख अस्सी हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो तिरसठ लाख बाईस हजार नौ सौ उनसठ रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को 25 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा एक दशमलव छह सात करोड़ रुपए का। छह लाख रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो एक दशमलव सात तीन करोड़ रुपए की होगी। अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 20 प्रतिशत का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वो होगा चार दशमलव छह करोड़ रुपए का। सात लाख बीस हजार रुपए आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वो चार दशमलव छह सात करोड़ रुपए की होगी। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक हजार रुपये महीना से SIP शुरू करके तीस साल में सात लाख बीस हजार रुपये जमा करके चार दशमलव छह सात करोड़ रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने एडवाइजर से परामर्श कर ले। अगर हम कुछ और मिड कैप म्यूचुअल फंड्स की बात करें तो वो है Axis mid cap fund, HDFC mid cap opportunities fund, Quant mid cap fund, PGIM India mid cap opportunities fund, SBI Magnum mid cap fund आदि। ये सारे मिड कैप फंड्स भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो आपको ये प्लान कैसा लगा और इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना Demat Account ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।